हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका Learn and Fun Commerce के चैनल पे। इंडियन इकोनॉमी का थर्ड चैप्टर कर रहे हैं, टर्म टू ट्वेल्थ क्लास के कोर्स में पूरा साथ चालू है और आपको रिसेंट अपडेट तो पता ही लग चुकी है कि अब ट्वेल्थ क्लास के बाद जो तुमने कॉलेजेस में एडमिशन लेना है तो मेजर 45 यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट कर रही हैं सिर्फ एक सिंगल टेस्ट को कंडक्ट कराने में, उसको पास करके तुम कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। उस टेस्ट का नाम है CUET, central university entrance test. तो जिस तरीके से अब मैं पढ़ाना शुरू करूंगा आपको उसका कंटेंट भी बताता रहूंगा। आपके सीबीएसई में तो मार्क्स आएंगे ही आएंगे, साथ में आपकी उसकी ट्रेनिंग भी चलती रहेगी। हालांकि सीयूईटी के लिए हम स्पेशल चीज लॉन्च कर देंगे, आपका पूरा कोर्स भी करा देंगे, वो बताऊंगा कैसे होगा। लेकिन अभी अपना सीबीएसई का कोर्स चालू कर रहे हैं तो उसके अंदर ये हमारा चैप्टर गाइस Environment, पूरा नाम है Environment and Sustainable Development. आपके आसपास घूमता हुआ चैप्टर नजर आएगा, आपको छोटी छोटी चीजों को याद दिलाएगा। आठवीं नौवीं दसवीं क्लास में कभी आपने Environment की डेफिनेशन तो पढ़ी होगी, बस छोटी मोटी चीजों से शुरुआत करेंगे और जो ट्वेल्थ क्लास में काम की चीजें हैं वहां पर आने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले Environment की डेफिनेशन पे आएंगे और आपको पता लगना चाहिए कि Environment होता क्या है। एक्चुअली हमारे आसपास बहुत सारी चीजें हैं, कुछ चीजें लिविंग है यानी जिंदा है, कुछ चीजें मरी हुई है यानी नॉन लिविंग है, वो सांस नहीं ले सकती ना। तो जैसे कि आपके आसपास कोई फर्नीचर है, हमारे देखो अभी आसपास पेन कॉपी रबड़ प्रकार फुट्टा स्टेशनरी आइटम्स होते हैं, हैं? हमारे आसपास ऑब्वियसली गैजेट्स वगैरह मोबाइल फोन तो है ही है। हमारे आसपास हमारी फैमिली है, फ्रेंड्स है, हैं? दुश्मन भी हो सकते हैं। तो ऐसे लोग हमारे आसपास हरी भरी मतलब कुछ सल्तनत है, लाइक पेड़ पौधे वगैरह है, ठीक है। तो गाइस ये सब चीजें Environment होती है, मतलब जो भी चीजें हमारे आसपास घूम रही है, हमारी सराउंडिंग में है, चाहे वो जिंदा है या मरी हुई है, वो सब चीजें Environment है। तो Environment की डेफिनेशन बहुत आसान सी बनाई हुई है, क्या लिखा है देखिए, environment refers to the total of all living things, living things मतलब जिंदा चीजें, and non living things surrounding us, मतलब जो हमारे आसपास है। और जो भी लिविंग थिंग्स होती है उनको बायोटिक एलिमेंट्स बोलते हैं, और जो नॉन लिविंग थिंग्स होती है उनको गाइस अबायोटिक एलिमेंट्स बोलते हैं। एबायोटिक एलिमेंट्स और बायोटिक एलिमेंट्स इसके एग्जांपल आ सकते हैं। या फिर आपको कोई सीयूईटी का एग्जाम जब दोगे तो कोई भी एग्जांपल देके पूछ लेगा ये एबायोटिक है या बायोटिक है, छोटी मोटी बातें हैं, ठीक है। अब आएंगे इस Environment के क्या क्या फंक्शंस हैं, यानी इससे हमें क्या एडवांटेजेस होते हैं, सिग्निफिकेंस, इंपॉर्टेंस क्या है इस Environment की। बहुत छोटी छोटी बात है, जल्दी जल्दी खत्म कर रहा हूं क्योंकि ये बेसिक चीज है, जो आपकी मेन चीज आएगी वो थोड़ा सा आगे आने वाली है। देखिए गाइस, कहते हैं ये फंक्शन है Environment के, सिग्निफिकेंस भी इसको बोल लो, इंपॉर्टेंस भी इसको बोल लो। तो पहला फंक्शन है it provide resources for production. Resources for production का मतलब कोई भी फैक्ट्री या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चल रही है तो वो कोई ना कोई रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करती है, तो वो रॉ मटेरियल हमें Environment यानी हमारे आसपास से ही मिलता है। Environment तो सब कुछ है ना, हर एक चीज ही Environment है जो आपके आसपास घूम रही है, तो रिसोर्सेज भी ऑब्वियसली आसपास से ही मिलने हैं, ठीक है जी। Environment एसिमुलेट्स वेस्ट, एसिमुलेट्स का मतलब तुम जान लो अपने अंदर समा लेना, समा लेना, ठीक है। इसके ऊपर बड़ी चर्चा करनी है, आगे ये टॉपिक छिड़ेगा, इसके ऊपर बड़ी चर्चा होगी। कहते हैं जो भी हम वेस्ट चीजें बाहर फेंक देते हैं वो दो तरीके की होती है, एक डिग्रेडेबल और एक नॉन डिग्रेडेबल। डिग्रेडेबल चीजों को ये अपने अंदर समा लेता है, छोटा मोटा कूड़ा कचरा होता है। जो नॉन डिग्रेडेबल होती है, यानी वो भी कूड़ा कचरा ही है, जैसे कि प्लास्टिक की बोतल फेंक देते हैं, वो ये चीज अपने अंदर नहीं समा पाता, ठीक है गाइस। तो कुछ कूड़े कचरे को अपने अंदर समा लेता है, खत्म कर देता है अपने अंदर ही। नेक्स्ट, इन्वायरमेंट सस्टेन लाइफ, हमारी लाइफ को जिंदा रखता है, बनाए रखता है। हमें ऑक्सीजन मिल रही है, सनलाइट मिल रही है, मून भी दिखाई देता है, एयर है, ये सब इन्वायरमेंट है, तो इन्वायरमेंट से प्रोवाइड हो रहा है। Next, environment provide aesthetic services. Aesthetic जो वर्ड है वो एनसीईआरटी का है, इसको English में प्यार से आप ब्यूटी बोल सकते हो, यानी ब्यूटीफुल चीजें हमें दिखाई देती है। आ, आप देख लो कोई अच्छी सी सीनरी हो गई, हिल स्टेशन हो गया, उसके एग्जांपल है। मतलब ये चार फंक्शन नॉर्मली है, है तो अनलिमिटेड फंक्शंस एनवायरमेंट के, आपका काम इन चारों से चल जाएगा गाइस, ठीक है ना। तो ये एनवायरमेंट के बारे में मोटी मोटी बातें थी। इसके बाद देखो सुंदर सी फोटो बनाई हुई है और इस फोटो के थ्रू आपको कुछ समझाना चाहता हूं, एनवायरमेंट से रिलेटेड ही बात करेंगे। आ, पहली बात तो ये, आ, जब कोई आपका मनपसंद फ्रेंड आपको कुछ भी फूड आइटम ऑफर करे तो आप कौन मना करेगा यार, खाते तो रहोगे, मतलब खाने का मन तो करता ही है ना, कितना सारा खाना, मजा आ जाएगा खा के। लेकिन यार खाना खाने की भी एक लिमिट होती है, मतलब कभी तो पेट भरेगा, कभी तो पेट भरेगा। तो ऐसे ही हमारे एनवायरमेंट की एक लिमिट होती है, जो वो कूड़ा कचरा अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है, एसिमुलेट कर लेता है, समा लेता है, उसकी भी एक लिमिट होती है। अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ वेस्ट वो अपने अंदर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता। तो हम भी खाना खाते हैं, हमारे खाना खाने की लिमिट है, एनवायरमेंट की लिमिट है कि वो जो भी वेस्ट है उसको अपने अंदर एसिमुलेट कर ले। तो गाइस उस कैपेसिटी को बोलते हैं एनवायरमेंट की एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी। ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं आपको दिखाई दे रहा होगा। एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी की डेफिनेशन लिखी है, it refers to the capacity of the environment to absorb degradation. Degradation को आप वेस्ट बोल सकते हो, मतलब जो बेकार बेकार चीजें हैं आप ऐसे करके समझ सकते हो, ठीक है जी। इसको हम एसिमिलेशन कैपेसिटी भी बोलते हैं, इस नाम से भी जाना जाएगा। अगर थोड़ा व्हाइट व्हाइट लिखा हुआ है और ज्यादा विजिबल नहीं है तो मैं बोल भी रहा हूं, आप उसको सुन सकते हो। अगर लगता है दोस्तों कि आपको मेरे बोलने की स्पीड थोड़ी जल्दी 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 है तो यूट्यूब पे आप उसको एडजस्ट कर लो। अगर आपको लगता है मैं बहुत धीरे धीरे बोल रहा हूं तो यार कंट्रोल बटन तुम्हारे साथ में है, सेटिंग कर लो, यूट्यूब में हो जाती है। अगर याद दिला रहा हूं, वैसे तो आपको पता ही है, स्मार्ट तो हो ही, ट्वेल्थ क्लास की तैयारी कर रहे हो तो ऑब्वियसली स्मार्ट हो, बड़े हो चुके हो, स्कूल के सबसे हेड सीनियर क्लास में पढ़ते हो तुम लोग, ठीक है ना। तो गाइस नोट्स की भी तुम्हें जरूरत नहीं है, नोट्स सामने ही डेफिनेशन वगैरह मिल रही है, पोज करो, अपना कॉपी पेन से खुद के नोट्स बनाओ, सबसे अच्छी आदत वही है, ठीक है जी। ओके रिपोर्ट है। तो ये अब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी एक अलग कॉन्सेप्ट था, ये खत्म हो गया। एक और ऐसी छोटा सा कॉन्सेप्ट लेकर आ रहा हूं पाव भाजी की प्लेट के साथ, ठीक है जी। तो देखो पाव भाजी की प्लेट है, अब इसके अंदर समझना क्या जरूरी है, इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट बात समझनी जरूरी है। मान लो आ, कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ चले गए एक रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए, ठीक है जी। वहां क्या हो रहा है, तुम्हें बहुत भूख लगी है और पाव भाजी मिल रही है तुम्हें खाने के लिए। इसमें ऐसी समझा देता हूं, लिखने की जरूरत नहीं है। हाँ, तो क्या है, दो मिनट में एक पाव भाजी की प्लेट वो बना के तुम्हारी टेबल पर रखता है और तुम दो मिनट से पहले वो पाव भाजी खा जाते हो। तो होगा क्या वहां पर, तुम्हारे पास पहली प्लेट आएगी, तुम दोनों मिलकर उसको खा गए, तो तुमको वेट करना पड़ेगा, लेट आएगी क्योंकि वो दो मिनट में बन रही है ना, और तुम उससे पहले उसको खाए जा रहे हो, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। ऐसे ही हमारे एनवायरमेंट में होता है। क्या होता है देखो, मैं आपको बताता हूं। अब ये खाना खाने की बात तो एनवायरमेंट में है नहीं यार। एनवायरमेंट में क्या होता है कि मैंने आपको बताया कि हमारे एनवायरमेंट में रिसोर्सेज जो होते हैं वो एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं। एक्सट्रैक्ट मतलब निकाले जाते हैं, एनवायरमेंट से हम निकालते हैं ना, कोल निकालते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स भी होते हैं, दूसरे खनिज पदार्थ वगैरह होते हैं जो हम एनवायरमेंट से निकालते हैं। वो लाइक समुद्र में से भी निकलते हैं और जमीन में से भी निकलते हैं, ठीक है। हम उसको निकालते हैं और इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। एनवायरमेंट हमारा उन रिसोर्सेज को खुद बना भी रहा है, रिन्यूएबल रिसोर्सेज की बात मान लो चाहे, ठीक है ना। तो हमारा जो एक्सट्रैक्शन की स्पीड है, यानी पाव भाजी खाने की स्पीड है, वो तेज है। एक्सट्रैक्शन मतलब निकालने की स्पीड तेज है, और जो एनवायरमेंट की उस रिसोर्स को दोबारा रीजनरेट करने की स्पीड है वो कम है। ये मान लो एक तरीके से, तो पाव भाजी बनाने की रेस्टोरेंट की स्पीड कम है, हमारी खाने की स्पीड ज्यादा है, तो लफड़ा हो जाएगा ना, कोऑर्डिनेशन नहीं बन पाएगा। ऐसे हमारे एनवायरमेंट पे एक कैरिंग कैपेसिटी हो सकती है, होती है, वो कह सकती है। कैरिंग कैपेसिटी का मतलब ये होता है कि जो हम रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, जमीन में से निकाल रहे हैं एग्जाम्पल, तो जितनी स्पीड है हमारी निकालने की वो तेज है, और जो रिसोर्सेज बनाने की स्पीड है वो धरती की, जमीन की मान लो या समुद्र की मान लो, वो स्लो है। हमें बैलेंस बनाए रखना चाहिए कि एक्सट्रैक्शन की स्पीड और रीजनरेशन की स्पीड जो रिसोर्सेज की है वो इक्वल रहे। हम ज्यादा ज्यादा ना निकाले, ऐसा हम ज्यादा ज्यादा निकाल देंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी एनवायरमेंट में। उस प्रॉब्लम को बोलते हैं एनवायरमेंटल क्राइसिस। अब देखो लिखा क्या है, सिंपल सिंपल बात। Carrying capacity is also important concept, ध्यान रखना पड़ेगा आप लोगों को। तो गाइस आइए जरा, तो carrying capacity implies two things, दो बातें हैं, ये दोनों बातें इसकी डेफिनेशन में काउंट की जाएंगी। पहली बात, resource extraction should remain below the rate of resource regeneration. समझाई बात, मतलब निकालना और दोबारा बनना, उसमें इक्वालिटी ही ठीक रहनी चाहिए, या फिर निकालने की स्पीड कम होनी चाहिए, रीजनरेशन की स्पीड ज्यादा चलेगी। लेकिन निकालने की स्पीड अगर तुम ज्यादा कर दोगे तो रीजनरेशन की स्पीड कम रह गई ना, तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, वो बेचारी चीजें धीरे धीरे खत्म ही होती रहेंगी फिर, ठीक है, ओके। तो generation of waste should remain within the absorption capacity of the environment, यानी हमारी बहुत सारी कंजम्पशन और प्रोडक्शन एक्टिविटीज होती है, फैक्ट्रीज वगैरह होती है, वो मेन प्रोडक्ट तो बना देती है, लेकिन कुछ कुछ चीजें वेस्ट होती है जो एनवायरमेंट में फेंकती रहती है, फैलती रहती है। कूड़ेदान वगैरह देख लो, वो भी तो कचरा ही है। तो ऐसे कचरे वाली चीजें उस लिमिट में रहनी चाहिए जिस लिमिट में हमारा एनवायरमेंट उसको एब्जॉर्ब कर लेता है।
मतलब 10 किलो कचरा अगर एनवायरमेंट एब्जॉर्ब कर सकता है तो हमें 11 किलो कचरा नहीं फैलाना चाहिए। वो 1 किलो तो इधर उधर घूमता रहेगा, वो हमें बर्बाद करेगा, और एक्चुअली ऐसा हो रहा है, ठीक है ना, ये चीजें गलत है, एक्चुअली ऐसा हो रहा है। तो इन चीजों को बोलते हैं environmental crisis. Guys important topic है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप लोग वीडियो को पॉज करके इसको अपनी कॉपी के अंदर नोट कर रहे होंगे। तो कोई पूछ ले एनवायरमेंट क्राइसिस क्या होता है, तो जब ये दोनों कंडीशंस फुलफिल नहीं होती तो होता है एनवायरमेंटल क्राइसिस, ठीक है दोस्तों। अब ये बड़े बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। अब एनवायरमेंट के अंदर जो प्रॉब्लम्स है, मतलब crisis is also very important topic. अब एनवायरमेंटल के अंदर कुछ मेजर मेजर प्रॉब्लम है जो आपने पढ़नी है, फिर इसके बाद थोड़ा सा चैप्टर बचेगा और वो खत्म हो जाएगा। अब ये प्रॉब्लम्स क्या है, एक तो Global Warming पढ़ी होगी टेंथ क्लास के साइंस में, Ozone Layer Depletion, Pollution और Land Degradation, ये चार चीजें। तुम कहोगे सर Economics में ये साइंस वाली चीजें कहां से आ गई? गाइस इनका इकोनॉमिक इंपैक्ट भी है। जब पढ़ा रहा हूं तो यार पढ़ाते पढ़ाते पानी पीना जरूरी है, तुम भी पी सकते हो, पीना चाहिए। एक वन शॉट के अंदर चैप्टर कंप्लीट हो रहा है एक्चुअली, मतलब तुम्हें इधर उधर भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं कह रहा हूं कि क्वेश्चंस और उसके आंसर्स भी तुम्हें यही मिलेंगे। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें करा देता हूं गाइस। सबसे पहले डिस्कस करेंगे Global Warming को। वार्मिंग का मतलब क्या होता है सबको पता है, ये वार्मिंग मतलब गर्मी है। अब टेम्परेचर की अगर बात करें, अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो मतलब गर्मी करता है, है ना। आजकल टेम्परेचर वैसे भी 35 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा चल रहा है। अगर ये टेम्परेचर कम हो जाता है तो मतलब सर्दी का सीजन आ गया, है ना। जब जितना टेम्परेचर नीचे होता है सर्दी उतनी ज्यादा हो जाती है। तो एक एक प्रॉब्लम को उठाएंगे, सबको अच्छे से पढ़ेंगे और इनमें से कुछ आ सकता है तुम्हारे पेपर में। सबसे पहले गाइस Global Warming, तो अर्थ का मतलब इंडिया इंडिया का नहीं, पूरे विश्व का, पूरे वर्ल्ड का एक एवरेज टेम्परेचर धीरे धीरे देखा गया है रिसेंट ईयर्स में बढ़ रहा है, यानी पूरी पृथ्वी तप रही है। ये देखो ना आग उगल रही है, ऐसा मतलब एक्चुअली है नहीं, ये तुम इमेजिन कर सकते हो तो तुम्हें दिखेगा कि हाँ भाई पूरी पृथ्वी पे धीरे धीरे गर्मी का लेवल बढ़ रहा है। तो this incident is called global warming. Definition लिखिए guys, it refers to a gradual increase in the overall temperature of the earth atmosphere and oceans. हाँ, समुद्र में भी और एटमॉस्फेयर में भी। यार हमारी अर्थ के ऊपर लेयर नहीं होती, एटमॉस्फेयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ऐसे चार पांच करके लेयर होती है। वो साइंस का सब्जेक्ट मैटर है। Economics में आपको बस जानना है कि लेयर्स होती है बस ऐसे कुछ, ठीक है। तो हमारे एटमॉस्फेयर में गर्मी बढ़ रही है, ओवरऑल इस गर्मी के बढ़ने से होगा क्या? इस गर्मी के बढ़ने से क्या होगा, जो आइसबर्ग है, यानी जो मान लो ग्लेशियर्स है, बर्फ के पहाड़ है, गर्मी बढ़ेगी तो ऑब्वियसली वो मेल्ट होने लगेंगे, मेल्ट होने लगेंगे तो यार उनका पानी धीरे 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 नदियों में जाएगा, फिर नदियों से वो पानी समुद्र में जाएगा, समुद्र में जाएगा तो सी लेवल बढ़ जाएगा, समुद्र का लेवल बढ़ जाएगा। और जो समुद्र के आसपास रहने के इलाके हैं उनको कोस्टल एरिया बोलते हैं।
वहां तक पानी चला जाएगा और रहने का इलाका धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो एक मेजर इफेक्ट Global Warming का यही होने वाला है कि गर्मी का लेवल बढ़ के ग्लेशियर पिघलेंगे और सी लेवल बढ़ेगा और कोस्टल एरिया में रहने का इलाका कम होगा और फ्लड भी आ सकती है, मतलब वहां पर ऐसा हो सकता है। और दूसरा इंपैक्ट ये है, जो कोस्टल एरिया नहीं है लाइक महाराष्ट्र वगैरह देखो, वहां पर काफी सारे एरिया ऐसे हैं महाराष्ट्र में जहां पर सी मतलब नहीं है इतनी दूर तक, तो उधर क्या है, उधर पानी की कमी है, वो गर्मी से एक्चुअली जमीन में से पानी अब्जॉर्ब हो जाता है, वहां सूखा पड़ जाता है, ड्राउट बोलते हैं उसको। खेती में वहां पर भी प्रॉब्लम आती है, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कम हो जाता है ना। गर्मी होगी तो गर्म हवाएं तेज चलेंगी, गर्म हवाओं के तेज चलने से जो बीमारियां होती हैं वो ज्यादा फैलेंगी। तो Global Warming का ये इंपैक्ट आपको पढ़ना है गाइस। तो लिखा है कि Global Warming होती क्यों है, कॉजेस पे पहले आ जाते हैं, ये होती क्यों है। एक्चुअली Global Warming का one and only major reason green house gases है। अब ये ग्रीन हाउस गैसेस होती क्या है, एग्जांपल देख लो पहले इसका, carbon dioxide, methane, ozone, nitrous oxide और वाटर वेपर, पानी के भी जो वेपर्स होते हैं वो भी इसके लिए जिम्मेदार है। कैसे जिम्मेदार है ये बताता हूं आपको, स्पेशली ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में जान लेते हैं। वापस उधर ही आ रहे हैं, ठीक है जी। इसको समझाने के लिए मैं एक बार इसको रब करूंगा, आपके काम की चीज नहीं थी, इसको रब कर देता हूं बस, ठीक है जी। यहां से बैठा दिया। देखो गाइस, मान लो ये सन है, ठीक है, और ये हमारी जमीन है, तो जो सनलाइट पड़ती है ना जमीन पे, ये यहां से रिफ्लेक्ट होके वापस चली जाती है, ये पड़ती है जमीन पे, रिफ्लेक्ट होके वापस चली जाती है, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसेस कुछ ऐसी गैसेस होती है जो हमारे एटमॉस्फेयर पर एक लेयर क्रिएट कर लेती है, ये ऊपर नहीं उड़ती, एक लेयर क्रिएट कर लेती है, और जो ये सन से सनलाइट आ रही है वो रिफ्लेक्ट होके वापस जाती है, फिर वो नीचे आती है, वापस जाती है, फिर वो नीचे जाती है, यानी पहले की तरह ये बिल्कुल ऊपर नहीं जा रही, पार करके नहीं जा रही। तो हमारे एटमॉस्फेयर को ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से ये सनलाइट छोड़ती नहीं है। सनलाइट तो गर्म होती है, है ना, सूरज की रोशनी, तो ये गर्मी हमारे एनवायरमेंट में बनी रहती है, तो ये ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से है, समझ रहे हो ना, ये गर्मी बनी रहती है ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से, तो इस पूरे एनवायरमेंट में गर्मी आ जाएगी, तो गर्मी आने का कारण ग्रीन हाउस गैसेस हो गई, ठीक है ना। इसलिए बताया ये सब उन गैसेस के एग्जाम्पल है। और ऐसा एक्चुअली होता क्या है, रीजन नंबर वन में मेजर मेजर ये लिखा है। और देख लो, जब हम कोयला वगैरह जलाते हैं या पेट्रोल का यूज करते हैं तो उसकी वजह से भी ग्रीन हाउस गैसेस ज्यादा बनने लगती हैं। आप देखो आ, गर्मियों के अंदर जाकर देखना, कोई स्कूटी या बाइक के अंदर जब पेट्रोल डलवा रहे होते हैं तो टंकी खुली होती है ना, तो उसमें से हल्का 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 ऐसे तुम्हें कुछ उड़ता हुआ दिखाई देगा, गर्मियों में ज्यादा दिखाई देता है, ठीक है, वो ग्रीन हाउस गैसेस का काम करता है, ठीक है। कुछ एनिमल का वेस्ट है या एनिमल फाट, फाट मतलब पादना होता है, पता है सबको, <laughs> ठीक है ना, ये चीज भी मीथेन गैस प्रोड्यूस करता है, मीथेन गैस, तो उससे भी मतलब ग्रीन हाउस गैस में ही कंट्रीब्यूशन आता है गाइस। नेक्स्ट हमारा डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन होता है पेड़ों की अंधाधुंध कटाई। अंधाधुंध कटाई का मतलब मतलब बिना देखे पेड़ काट देना, जहां मर्जी से पेड़ काट दो। पेड़ काटने से होता क्या है, हम सबको पता है कि पेड़ है ना, जो पेड़ पौधे होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर अब्सॉर्ब करते हैं। जब पेड़ पौधे अपने अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को अब्सॉर्ब कर लेंगे तो देखो ये लेयर नहीं बनेगी या कम बनेगी, है ना। हम पेड़ पौधे काट देंगे तो वो कार्बन डाइऑक्साइड ऊपर लेयर बना लेगी, यानी पेड़ पौधे उसको नहीं लेंगे तो एक्स्ट्रा ऊपर बनाएगी, जितना वो लेयर बनाएगी उतना गर्मी को हमारे अंदर आने देगी। तो यार पेड़ पौधे गलत तरीके से काटना गलत चीज है। तो deforestation increases the amount of carbon dioxide in the atmosphere. तो these are the major reason जो आपको याद करने हैं, तीन पॉइंट है, याद रह जाए तो काफी है। फिर इसका इंपैक्ट क्या होगा, इफेक्ट क्या होगा इकोनॉमी के ऊपर क्या होगा, पहले मैंने आपको बता चुका है। आइस मेल्ट होती रहेगी वर्ल्ड वाइड, तो क्या होगा, सी लेवल बढ़ेगा, फ्लड भी आ सकती है कोस्टल एरिया में, ट्रॉपिकल स्टॉर्म चलेंगे, ट्रॉपिकल मतलब गरम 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 तूफान चलेंगे, ठीक है, और वो बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे गर्मी के वजह से, और गर्मी मिल जाएगी ना, ठीक है। कुछ ट्रॉपिकल डिसीज फैल जाएंगी, मतलब गर्मी वाली बीमारियां जैसे कि malaria, cholera, dengue, dengue dengue एक ही बात है, ठीक है, येलो फीवर भी होता है, चिकनगुनिया, बीमारी फैलेगी तो लोग परेशान होंगे यार ऑब्वियसली, ठीक है। और कुछ स्पीसीज हैं like polar bears, polar bear ऐसे भालू होते हैं जो पोलर रीजन में ही मिलते हैं, वहां सर्दी बहुत होती है, ठीक है, जब सर्दी नहीं होगी तो इनका क्या होगा, ठीक है। वेल्स, वेल मछली जो होती है, ठीक है, ये डेंजर में आ जाएगी, एक्सटिंक्ट हो सकती है। एक्सटिंक्ट का मतलब होता है खत्म, लुप्त हो सकती है इनकी प्रजातियां, ठीक है ना, अगर गर्मी ज्यादा बढ़ती रही तो इससे हमारा फूड चेन भी खराब होगा, मतलब इकोसिस्टम ही खराब होना है, ठीक है जी। नेक्स्ट हमारा है Ozone Layer Depletion. मैंने बताया था कुछ चार चीजें पढ़ाऊंगा, पहली Global Warming, दूसरा Ozone Layer Depletion. तो ओजोन लेयर के बारे में आपको पता होगा, हमारी अर्थ के बाहर एक स्ट्रेटोस्फीयर नाम का प्रोटेक्शन लेयर, स्ट्रेटोस्फीयर एक Environment में आता है ना, लेयर है हमारे पास, जैसे एटमॉस्फेयर है, ठीक है। तो उसके ऊपर एक ओजोन गैस की परत बनी हुई है। ओजोन गैस का फॉर्मूला O3 होता है, ये वाटर और ओजोन ऐसे कुछ इनको मिला के बनता है, लेकिन वो साइंस की बात है, आपको तो ये देखना कि O3 है, इसकी लेयर बनी हुई है। ये क्या करती है, मान लो ये सन है, सन से जो सनलाइट आती है उस सनलाइट के अंदर कुछ अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस भी होती हैं। अल्ट्रावायलेट यूवी रेज बोल दो या यूवी रेडिएशन, ये हमारी स्किन के लिए नुकसानदायक होती है। अगर ये हमारी स्किन के ऊपर पड़ेंगी ना तो स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है, बेसिकली स्किन कैंसर इससे ज्यादा फैलता है। तो गाइस ये ओजोन लेयर जो होती है ना, ये प्रोटेक्ट करती है, सनलाइट तो अंदर चली जाती है लेकिन यूवी रेज नहीं जा पाती। अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे हमारी कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से इस ओजोन लेयर में छेद होने लगा है, यानी रिडक्शन, ये ओजोन लेयर रिड्यूस होने लगी है। तो कुछ कुछ जगह से ये अल्ट्रावायलेट रेज हमारी अर्थ में एंटर कर रही हैं और स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो इश्यूज हैं वो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। तो कुल मिला के इसको ही बोलते हैं ओजोन लेयर का घटना, यानी ओजोन लेयर डिप्लीट होना, डिप्लेशन। डिप्लेशन का मतलब हो गया कम होना या घटना, एक तरीके से ओजोन लेयर धीरे धीरे कम हो रही है, लेकिन ये प्रॉब्लम धीरे धीरे ठीक भी होने लगी है। अभी सारी बातें करेंगे इसके बाद। डेफिनेशन बहुत आसान लिखी है, it refers to the reduction in the amount of ozone in the stratosphere. इसको याद रखना, स्ट्रेटोस्फीयर, ये याद नहीं रखोगे तो मुझे पता है, ठीक है ना। और ऐसा क्यों होता है, एक्चुअली Ozone layer में छेद होने का रीजन है, हम कुछ ऐसी चीजें इस्तेमाल करते हैं जो ऊपर ओजोन में जाती है और उसके साथ रिएक्शन करके ओजोन को काटने लगती हैं, मतलब खत्म करने लगती है। वो चीज बेसिकली सीएफसी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, सीएफसी। गाइस ये मेजर रीजन है। वैसे आपको बताऊं तो कुछ ब्लोरोफ्लोरोकार्बन्स भी होते हैं, कुछ हेलोकार्बन्स भी होते हैं, ठीक है। ये साइंटिफिक मतलब आप केमिकल्स मान सकते हो। ये किस चीज में पाए जाते हैं बेसिकली, जो हम सीएफसी की बात करें तो ये हमारे एसी में, एयर कंडीशनर में और फ्रिज में, रेफ्रिजरेटर में पाए जाते हैं। और जो ब्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है ये फायर एक्सटिंग्विशर्स में पाए जाते हैं। फायर एक्सटिंग्विशर जो हम डीओ वगैरह लगाते हैं उसमें भी कुछ ऐसी चीजें का इस्तेमाल होता है। तो हम आसपास जो इन चीजों को इस्तेमाल कर रहे हैं ये खुद हमें नुकसान दे रही है। यार जितनी फैसिलिटी हम एंजॉय कर रहे हैं उसका छोटा मोटा नुकसान बड़े रूप में इन्वायरमेंट के सामने आ रहा है। तो इन्वायरमेंट को नुकसान हो रहा है मतलब हमको तो इन टोटलिटी पूरा नुकसान है ही, समझ रहे हो। तो इसके रिजल्ट से क्या होता है, ये चीजें जाती है ओजोन लेयर को डिप्लीट करती है, तो उससे more and more UV radiations आ जाती है हमारे पास, जो कि डैमेज करती है हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को in the form of various disease, बीमारियां फैलाती है, मतलब वो लाइक स्किन कैंसर, ठीक है। ये मेन चीजें आपको जाननी थी, ओजोन लेयर क्या होता है, किसकी वजह से होता है और इससे क्या फर्क पड़ता है, ऐसी Global Warming के बारे में। अब जो इंपॉर्टेंट चीज आपको बताऊंगा गाइस, 1987 में कनाडा का एक जगह है मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल, यहां पर एक आ, बहुत यूनाइटेड नेशंस के बहुत सारी कंट्रीज के साथ मिलकर एक प्रोटोकॉल बनाया जाता है। प्रोटोकॉल का मतलब होता है रूल। मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर एक प्लेस है, वहां पर बहुत सारी कंट्रीज मिलकर एक ट्रीटी साइन करती है, यानी एक कॉन्ट्रैक्ट मान लो, एक तरीके से म्यूचुअल कंसर्न मान लो, ये सब मिलती है और एक रूल बनाती है। बहुत सारी कंट्रीज है, नंबर ऑफ कंट्रीज आपको जानना नहीं है, एग्जैक्ट डेट आपको जाननी नहीं है, आपको ईयर जानना है और उसका नाम क्या है, और ये कनाडा में है ना। साइन करती है और ये यूएन थी, यूनाइटेड नेशंस की बहुत सारी कंट्रीज, ये कहती है हम पूरी कंट्री में सीएफसी को खत्म करने की कोशिश करेंगे। तो ये बैन लगाती है जो मेंबर कंट्रीज हैं, मतलब जिन लोगों ने मिलकर इसको साइन किया है, उस पर बैन लगाती है कि हम जिस भी चीज से सीएफसी बन रहा है उसको धीरे धीरे कम करते रहेंगे, और काफी हद तक ये सक्सेसफुल हुआ भी है, ठीक है ना। क्या यहां पर इंडिया इसका मेंबर था? इंडिया इसका मेंबर नहीं था। लंदन के अंदर उन्नीस सौ बानवे में एक मीटिंग हुई, ठीक है, इनकी मतलब अलग अलग कंट्रीज के अंदर मीटिंग होनी शुरू हुई। पहली तो कनाडा में थी, मॉन्ट्रियल में, फिर लंदन में जो मीटिंग थी उसके अंदर इंडिया ने ज्वाइन किया इसको। तो ये आ सकता है इंडिया ने ज्वाइन कब किया इसको, वो भी लंदन में मीटिंग थी, ठीक है ना। तो वहां पर इंडिया ने ज्वाइन किया, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है एक आप लोगों के लिए, जो सीयूईटी के लिए इंपॉर्टेंट है, प्लस आपका सीबीएसई तो क्वेश्चन पूछ ही रहा है, ठीक है। तो ओजोन लेयर का कॉन्सेप्ट यहां से खत्म होता है। अब आते हैं अपने Pollution पे। Pollution बहुत ईजी और सिंपल है यार, सबको पता है। एयर Pollution तुम्हें पता है, हवा का खराब हो जाना, दूषित हो जाना बिकॉज ऑफ पॉल्यूटेंट्स जो उसके अंदर शामिल होते हैं। कार्बन भी अब सबसे बड़ा पॉल्यूटेंट है, ठीक है। वाटर Pollution, पानी का खराब हो जाना। नॉइज Pollution मतलब ज्यादा आवाज में गाना बजाना, लाउड स्पीकर तेज चलना, डीजे रात को दस बजे से ज्यादा लेट तक चलता है तो अच्छों अच्छों की नींद हराम हो जाती है, जिनके घर में पार्टी नहीं होती मतलब उनकी नींद हराम हो जाती है। लैंड Pollution मतलब सॉइल की क्वालिटी खराब कर देना, जमीन की फर्टिलिटी खत्म कर देना, रिड्यूस कर देना, ठीक है, किसी ना किसी वजह से ऐसा होता ही है। आपसे इनकी डेफिनेशन नहीं पूछने वाला, ये तो सातवीं आठवीं नौवीं का टॉपिक है, ठीक है ना। एक्चुअली क्या है, हमारी मेजर कंसर्न आजकल एयर Pollution और वाटर Pollution से रिलेटेड चल रही है। हमारे इंडिया के अंदर central pollution control board CPCB बनाया गया 1974 में, वो इन दोनों Pollution को कंट्रोल करने के लिए बनाया गया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है सीपीसीबी, आप लिख लेना, मतलब जो मैंने बोला इसकी फुल फॉर्म, पॉज करके वापस जाओ अपनी कॉपी में नोट करो, ये आपके लिए है, ठीक है ना। तो ये गाइस इन चारों Pollution को कंट्रोल कर रहा है या दो को कर रहा है, आपको बताना है दो के लिए, एयर और वाटर के लिए। Pollution अपने आप में एक प्रॉब्लम है, छोटी मोटी बातें मतलब जो पहले पढ़ चुके आठवीं नौवीं दसवीं में, वो तुमसे एक्सपेक्ट नहीं की जाती कि आप पूछेंगे, एक्सपेक्ट क्या किया जाता है वो बताऊंगा, ठीक है। अब आते हैं Land Degradation पे। डिग्रेड मतलब क्वालिटी कम होना, ग्रेडिंग कम करना ना, तो लैंड की फर्टिलिटी कम होना, उसकी ओवरऑल क्वालिटी हेल्थ को नुकसान पहुंचाना, लैंड की हेल्थ को नुकसान पहुंचाना इस Land Degradation. डेफिनेशन लिखी है, it refers to a fall in the overall health of the land including the quality of the soil and water commonly caused by human activities. इंसान की हरकतों की वजह से जो मिट्टी यानी सॉइल की और उसके अंदर जो पानी है उसकी क्वालिटी का खराब हो जाना Land Degradation होता है। ऐसा क्यों होता है, इसके बहुत सारे रीजंस है। ऐसा इसलिए होता है गाइस क्योंकि हमने अंधाधुंध पेड़ों की कटाई की है, तो उससे बहुत सारी वेजिटेशंस, वेजिटेशंस का मतलब अलग अलग तरीके के पेड़ पौधे हैं, वो खत्म हो गए, बर्बाद हो गए हैं। तो ऑब्वियसली जब वो नहीं है जमीन पे, तो वो जमीन पे अब बहुत कुछ नहीं है, तो बहुत कुछ नहीं है तो वहां वो जमीन बंजर हो गई है, ठीक है ना, ठीक है। आग लग जाती है जंगलों में, फॉरेस्ट फायर्स। ओवर ग्रेजिंग का मतलब ज्यादा चारा खिला देना अपने एनिमल्स को, तो वो ज्यादा जल्दी जल्दी तुम उसको खाते जा रहे हो, उतनी जल्दी वो बन नहीं रहा, फिर वही दिक्कत आ रही है ना, ठीक है। Encroachment into forest land, forest मतलब जो जंगल या फिर हरी भरी जमीन है, वहां पर एनक्रोचमेंट का मतलब होता है मकान बना लेना, और हिंदी में इसको बोलते हैं अतिक्रमण। आजकल बहुत न्यूज़पेपर में छाया हुआ है, मतलब यार जहां पर हरे भरे पेड़ पौधे होने चाहिए वहां पर हम मकान बनाने शुरू कर रहे हैं, तो ये रिज एरिया वगैरह, रिज एरिया मतलब जंगल जैसा एरिया, इसको हम खत्म कर रहे हैं। इसके लिए अभी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो बहुत सख्त कदम उठाती है, एनजीटी, तुम्हारे कोर्स में नहीं है आ, लेकिन बताना जरूरी समझता हूं मैं, ठीक है ना। और दूसरा लिखा है extraction of ground level water, मतलब ग्राउंड वाटर हो गया, ठीक है, उसको निकालते हैं ना, एक्सट्रैक्शन मोटर से निकालते हैं, समरसीबल वगैरह लगे हुए बड़ी बड़ी मोटर्स जो होती है वो निकालती है। Excess of the recharge capacity, मतलब पानी भी जमीन के अंदर आता रहता है, तो जितना जमीन के अंदर पानी का रिचार्ज होता है उससे ज्यादा हम उसको निकाल रहे हैं, तो ग्राउंड वाटर धीरे धीरे खत्म हो रहा है, तो वाटर की क्वालिटी खराब हो रही है लैंड के अंदर, तो this is also land degradation. यहां लिखा था ना वाटर भी, इसी वजह से बताया है, ठीक है जी। अब देख लो जी, पांचवें नंबर का रीजन है poverty of the agriculture dependent people.
जो खेती के ऊपर निर्भर करते हैं वो बेचारे गरीब लोग, ठीक है, भी इसका कारण बन रहे हैं, क्योंकि वो क्या करते हैं, वो खाना बनाने के लिए पेड़ों को काटते हैं, फ्यूल के लिए लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, आ, मतलब पेड़ों के अंधाधुंध कटाई में वो भी मेजर पार्टिसिपेशन रोल प्ले करते हैं, है ना। तो बहुत सारी ऐसी गलत एक्टिविटीज उनकी गरीबी की वजह से हो रही है यार, ये भी रोकना पड़ेगा, उनको अमीर बनाना पड़ेगा। तो सरकार को ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए कि या तो सब्सटीट्यूट कराना चाहिए बेसिकली, मजाक नहीं कर रहा, मतलब उनको शिक्षा देनी चाहिए या फिर सिलेंडर वगैरह सरकार तो बांट रही है ना उन एरियाज में, गैस वगैरह प्रोवाइड कर रही है, स्टोव जिससे चूल्हा वगैरह चल जाए, ठीक है, ऐसा कुछ कर रही है सरकार, इस डायरेक्शन में काम कर रही है गाइस, ठीक है। और लिखा है non adoption of adequate soil conservation measures, हम अपना नहीं रहे हैं जो सॉइल को बचा सकते हैं उन सब मेजर्स को। छह रीजन लिखे हैं, छह के छह याद करने की कतई जरूरत नहीं है, कोई भी चार पांच आपको याद रह जाए आपका काम चल जाएगा, मतलब छह नंबर का तो क्वेश्चन आना ही नहीं, ठीक है ना गाइस। ये कुछ मोटी मोटी बातें बताई हैं। अब कभी कभी होता है कि हमारी खुशियां या किसी इंसान की खुशियां दूसरों को दर्द देती हैं, लेकिन यहां पर मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि हम सबकी खुशियां हमको ही दर्द दे रही हैं। This is called affluence trap. Affluence का मतलब मान लो आप खुशियां, वेलबींग, वेलफेयर मान लो, हम अपने खुशी के जाल में फंस गए हैं। यार खुशी का जाल क्या होता है, हम लोगों ने फैक्ट्रीज वगैरह स्टैब्लिश करनी शुरू करी है, बहुत सारी प्रोडक्शन यूनिट स्टैब्लिश करनी शुरू करी है ताकि हमारे कंट्री का जीडीपी का लेवल बढ़ जाए, बहुत सारी गुड सर्विस बनेगी, फैसिलिटीज मिलेगी, कार मिलेगी, एसी मिलेगा, रिमोट वाली चीजें जो रिमोट से चलने लग जाएगी, हर चीजें मतलब हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं, रोबोट वगैरह बनाने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब जहां तक हो सके बढ़िया से बढ़िया फैसिलिटी ह्यूमन बींग्स एंजॉय करने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि वो रिसोर्सेज को इस्तेमाल किए जा रहे हैं, रिसोर्सेज को इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ज्यादातर अमीर कंट्रीज में, रिच कंट्रीज, डेवलप्ड कंट्रीज में ऐसा हो रहा है, ठीक है। उसके चक्कर में रिसोर्सेज को हम इस्तेमाल तो कर रहे हैं, बहुत सारे रिसोर्सेज को वेस्ट भी कर रहे हैं। गाइस अपनी डेवलपमेंट के चक्कर में हम रिसोर्सेज को खराब कर रहे हैं, Environment को खराब कर रहे हैं। ये ट्रैप बन गया एक तरीके से। हम खुशी, जैसे एक आ, आ, चूहे को पकड़ने का वो देखा है ना इंस्ट्रूमेंट, वो चूहा उसमें खाना लेने के लिए जाता है तो खाना तो उसको मिल जाता है, लेकिन चूहा बंद हो जाता है उसके अंदर। तो ऐसा ही है जैसे रैट के साथ होता है, हम लोग अपनी डेवलपमेंट के लिए तो सब कुछ कर रहे हैं, खुशियों में सारी गुड्स एंड सर्विसेज को एंजॉय कर रहे हैं, सारी फैसिलिटीज को एंजॉय कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा हम एसी यूज करते हैं ताकि गर्मी में कूलिंग का एहसास हो, लेकिन वो एक्चुअली एसी जिम्मेदार है ओजोन लेयर को डिप्लीट करने के लिए, है ना। तो ऐसा हो रहा है यार, हम लोग फैक्ट्रीज वगैरह में बहुत सारी चीजों का प्रोडक्शन कर रहे हैं ना। तो अब देखो लिखा क्या है, लिखा है विद एफ्लुएंस, एफ्लुएंस का मतलब इकोनॉमिक वेलबींग, खुशियां, more natural resources are used up, used up का मतलब फिनिश, खत्म, गया। राहुल गांधी जी सुने हैं ना बोलते हुए, ठीक है, कॉजिंग एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स या डैमेजेस। तो basically in the rich countries of the developed world like US, UK की बात कर लो, the high level of consumption as well as production associated with the high level of, अच्छा मैं हट जाता हूं, high level of Income is using the natural resources at a faster speed. बहुत तेजी से रिसोर्स को यूज कर रहे हैं क्योंकि अमीर कंट्रीज है, हाई लेवल इनकम होगी, इस चक्कर में कंजम्पशन वगैरह करे जा रहे हैं, ये गलत है। हमें इसके बीच में कोऑर्डिनेशन बिठाने की जरूरत है। एक जो पूरे वर्ल्ड के अंदर हर कंट्री के अंदर कंपटीशन चल रहा है ना, बातें तो समझदारी की करते हैं कि ये कंट्री ज्यादा पढ़ी लिखी है, लिटरेसी रेट यहां पर ज्यादा है, यहाँ के लोग ज्यादा समझदार है, कोई भी एबीसीडी कंट्री हो, लेकिन आफ्टर ऑल वो भी तो कॉम्पीट कर रही है। पता लग रहा है कि उसकी वजह से एनवायरमेंट डैमेज तो हो रहा है, लेकिन सब मिलके क्या कर रहे हैं यार। ये कंट्रीज वगैरह में ना वॉर वगैरह नहीं होनी चाहिए, ये टेररिज्म ही खत्म हो जाना चाहिए। सब लोग मिलके रहेंगे ना तो ओवरऑल लिविंग क्वालिटी भी हम इंप्रूव कर सकते हैं, साथ साथ में एनवायरमेंट को भी प्रोटेक्ट कर लेंगे। तो गाइस इससे रिलेटेड इससे रिलेटेड एक नेक्स्ट टॉपिक जिसको मैं बोलूंगा, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए। यहां पर India's environmental problem pose a dichotomy. Dichotomy का मतलब होता है टू डिवाइड, मतलब दो पार्ट में डिवाइड करना, ठीक है ना। तो इंडिया की जो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम है वो पोज करती है, मतलब आ, आप पोज का मतलब समझ सकते हो आ, कि वो बियर करती है एक तरीके से, उसके अंदर है, ठीक है ना। दो पार्ट में डिवाइड है, यानी प्रॉब्लम क्या है, एक तो गरीबी है, poverty is causing environmental degradation, गरीबी की वजह से जो एनवायरमेंट का नुकसान हो रहा है, पहली डाइकोटॉमी है। दूसरा एफ्लुएंस, खुशियों की वजह से, तो affluence in living standards is causing environmental degradation. This question यानी this topic is very important, ठीक है ना। ये थोड़ा हटके है, मतलब हटके थोड़ा टॉपिक है, जो नौवीं दसवीं ग्यारहवीं चीजों में तुमने छोटी मोटी चीजें पढ़ी थी एनवायरमेंट से रिलेटेड, वो कम आने के चांस है, ऐसी चीज तुम्हारे पेपर में ज्यादा आने के चांस है गाइस। तो आगे आते हैं, हमारा टॉपिक Sustainable Development है। Sustainable Development से लॉन्ग आंसर क्वेश्चन बनने के चांसेस है, धाकड़ क्वेश्चन भी कराऊंगा जो इस बार सीबीएसई के पेपर में आया है। तो Sustainable Development की बात करते हैं, आ, अपने हिसाब से देख लो, एग्जाम्पल लेके खाने की बात कर रहे हैं यार। मान लो आ, तुम हॉस्टल में रहते हो, घर की बात नहीं कर रहे हो, ठीक है, और हॉस्टल में आपको एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ फूड मिलता है, आपका फ्रेंड बाहर गया हुआ है और वो लिमिटेड अमाउंट ऑफ फूड मिला और आप खा गए सारा, तो आपके फ्रेंड को वो फूड मिलेगा? नहीं मिलेगा, फिर उसको कुछ ना कुछ दूसरा जुगाड़ करना पड़ेगा। तो ऐसे ही Sustainable Development है। Sustainable Development का मतलब होता है कि जो भी चीजें हम यूज कर रहे हैं, जो रिसोर्सेज का हम इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या वो हमारी आने वाली फ्यूचर जनरेशन को मिलेगी? अगर हम उसका बहुत सारा इस्तेमाल अभी कर देंगे तो वो नहीं मिलेगी। तो गाइस ऐसी डेवलपमेंट जो रिसोर्सेज का बहुत सारा इस्तेमाल करके हो, वो डेवलपमेंट सस्टेनेबल नहीं होती। Sustainable Development का मतलब होता है रिसोर्सेज को कुछ इस तरीके से इस्तेमाल करो कि डेवलपमेंट के साथ साथ वो फ्यूचर जनरेशन के लिए भी बचे रहें, ठीक है ना। तो Sustainable Development, सस्टेन का मतलब ही रुके रहना होता है, रुक जाओ रुक जाओ, सस्टेन ऐसा होता है, ठीक है ना। तो गाइस डेफिनेशन लिखी है, it refers to the process of development which Meets the needs of the present generation, मतलब प्रेजेंट जनरेशन की नीड्स सेटिस्फाई हो जाएंगी, मीट हो जाएगी, without reducing the ability of future generation to meet their own needs, ठीक है ना, या यानी without compromising the needs of future generation, ऐसी लैंग्वेज भी यूज कर सकते हो गाइस, ठीक है ना। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक इस बुक का Sustainable Development है, डेफिनेशन नहीं, मतलब Sustainable Development हम कैसे मैनेज कर सकते हैं, कौन कौन से तरीके हैं कि हमारी जो डेवलपमेंट होती रहे और वो सस्टेन रहे, यानी जो आने वाले पीढ़ी है, हमारी जनरेशन है, फ्यूचर के लोग हैं, उनको भी फैसिलिटीज एंजॉय करने को मिले, ऐसा कैसे हो सकता है। देखो गाइस, उसके लिए कुछ वेज हैं, तरीके हैं, तो वो तरीके इंपॉर्टेंट है जानने आपको। पहले नंबर पे लिखा है restrict the use of renewable resources. अच्छा, रिसोर्सेज दो तरीके के होते हैं, रिन्यूएबल जो बार बार बन सकते हैं, दूसरे नॉन रिन्यूएबल जो बार बार नहीं बनेंगे। तो जो बार बार बन रहे हैं रिसोर्स, उसके भी यूज को लिमिट में लाओ। लिमिट में क्यों लाओ? क्योंकि जिस स्पीड से वो बन रहे हैं उससे ज्यादा स्पीड से हम उसको खत्म कर रहे हैं। वही कैरिंग कैपेसिटी वाली बात आ गई, ठीक है ना, जो पहले पढ़ाई थी। Next, substitute non renewable resources with renewable resources, ठीक है ना। सब्स्टिट्यूट का मतलब रिप्लेस कर दो, तो जहां तक कि हो सके जो नॉन रिन्यूएबल चीजें हैं उसकी जगह पर रिन्यूएबल चीजों को इस्तेमाल करो, ठीक है ना। अब बिकम इनपुट एफिशिएंट, एफिशिएंट का मतलब होता है सस्ता, इनपुट एफिशिएंट का मतलब जो हम किसी भी प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर इनपुट्स या रॉ मटेरियल यूज करते हैं तो इस तरीके से यूज करो उसको कि उससे ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाया जा सके, मतलब वेस्टेज ना हो उस इनपुट से, ठीक है ना। नेक्स्ट है कंट्रोल Pollution. Pollution तो भाई बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा है, एयर Pollution से बहुत ज्यादा बीमारियां फैल रही है, ठीक है। और control the growth of population, अगर पॉपुलेशन की स्पीड ऐसी बढ़ती रही बढ़ती रही बढ़ती रही तो हम रिसोर्सेज को ऐसी खत्म करते रहेंगे खत्म करते रहेंगे, ठीक है ना। तो फ्यूचर जनरेशन के लिए कैसे बचेंगे? तो ये कुछ पांच तरीके हैं, आप तीन से चार इसको याद रख सकते हो। लेकिन रियल लाइफ में क्या स्ट्रेटेजीज हैं जो हमें अपनानी चाहिए Sustainable Development को मेंटेन करने के लिए, मतलब डेवलपमेंट को मेंटेन करना ही डेवलपमेंट को सस्टेन करना है। तो गाइस ये कुछ स्ट्रेटेजीज लिखी हैं, इसमें लिखा है use of non conventional source of energy. आप नॉन कन्वेंशनल को मान सकते हो, कन्वेंशनल मतलब पुरानी पुरानी, नॉन कन्वेंशनल को मान लो कि मॉडर्न। अब इसका एग्जांपल आपको दे दूं, मान लो एनर्जी के तौर पर हमारे बेसिकली रूरल एरिया के अंदर चूल्हे वगैरह के लिए हम आ, लकड़ियों का इस्तेमाल करते थे, वुड का, कोल का। अब ऐसा नहीं करना चाहिए, इसकी जगह पर एलपीजी गैस का इस्तेमाल कर लो, ठीक है ना। आ, कार वार के लिए अगर बात करें तो ऐसे सीएनजी वगैरह का इस्तेमाल कर लो, इससे Pollution वगैरह कम होता है, Environment को नुकसान थोड़ा कम फैलता है। तो ऐसी बात करिए, थोड़े मॉडर्न रिसोर्सेज का इस्तेमाल करें and use of cleaner fuels. Cleaner fuels में पेट्रोल डीजल को हटा के सीएनजी आ सकता है। अब तो और ज्यादा अच्छा होने लगा है, इलेक्ट्रिक कार आ रही है, वो Pollution करती नहीं है, हाइड्रोजन से भी चलने वाली कार आने वाली है, वो बिल्कुल भी Pollution नहीं करती। हालांकि सीएनजी तो थोड़ा बहुत करती है, हाइड्रोजन वाली नहीं करती, इंडिया में जल्दी देखने को मिलेगी। फिर लिखा है establishment of mini hydel plants. ये मिनी हाइडल प्लांट क्या होते हैं? अच्छा एक बात आपको बताऊं, इंडिया में बेसिकली जो बिजली है इससे बताऊंगा, ये भी ये भी एक्सप्लेन कर रहा हूं, ये भी एक्सप्लेन कर रहा हूं। इंडिया में बेसिकली जो बिजली है वो पानी से बनाई जाती है। जो बिजली पानी से बनती है उसको थर्मल पावर बोलते हैं, ठीक है। डैम्स वगैरह पर पंखे वंखे लगा के सिस्टम बनाया जाता है। और बेसिकली कोल्स का इस्तेमाल करके भी बिजली बनाई जाती है, ठीक है। सॉरी गाइस, जो कोल का इस्तेमाल करके बिजली बनाई जाती है उसको थर्मल पावर बोलते हैं, और जो वाटर का यूज करके बिजली बनाई जाती है उसको हाइड्रो पावर बोलते हैं, ठीक है। लेकिन बिजली बनाने के और भी हमारे पास नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज है, जैसे कि विंड पावर, जहां पर हवाएं तेज चलती है वहां पर पवन चक्की लगा देते हैं ना, वो पंखा घूमता रहता है, तो उस एनर्जी को भी हम इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। सोलर पैनल लगा दो तो जो सनलाइट से सोलर एनर्जी आती है उसको भी हम इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमें नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज इस तरीके से भी यूज करने चाहिए। तो गाइस एक है, चलो जब हम हाइड्रो पावर बनाते ही हैं पानी से, तो जो मिनी हाइड्रल प्लांट है उसकी बात आ रहा हूं। जो पहाड़ी एरिया होता है वहां पर बहुत सारे पहाड़ों में से पानी गिर रहा होता है बहुत तेजी से, झरने बह रहे होते हैं, तो वहां पर छोटे छोटे मिनी हाइड्रल प्लांट लगा दो, बिजली तो बनती रहे, रिसोर्स तो कुछ ना कुछ इस्तेमाल करते रहे, तो वो एनर्जी हमें बिजली देगी, तो कुछ एक्स्ट्रा ही मिलेगा ना। नेक्स्ट है ट्रेडिशनल नॉलेज एंड प्रैक्टिसेस। हमें अपनी पुरानी रीति रिवाजों को भूलना नहीं चाहिए। मतलब पहले क्या था कि कुछ आ, हम जैसे ऑर्गेनिक फार्मिंग में विश्वास रखते थे, यानी फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड को इतना इस्तेमाल नहीं करते थे। तो और बताऊं तो ट्रेडिशनल मतलब पुराने जो बुजुर्गों की नॉलेज है वो बहुत काम आती थी। वो कहते हैं पेस्टिसाइड नहीं डालेंगे, कुछ ऐसे पक्षियों को यहां बसा दो जो कीड़े मकोड़े वैसे ही खा जाए, यानी तुम्हें दवाई डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी अपनी फसल में, तो फसल भी बहुत अच्छी होगी, टेस्टी होगी, हेल्दी होगी, है ना। तो पक्षियों के अगर एग्जाम्पल मैं आपको नाम लूं तो मोर भी इंपॉर्टेंट, पिकक बहुत इंपॉर्टेंट बर्ड है, और उल्लू भी है, ये सब खा जाते हैं कीड़े मकोड़ों को, ठीक है। और फर्टिलाइजर और थोड़े बहुत नीम के पेड़ लगा दो, ठीक है ना, ऐसा भी हो सकता है। और ऑर्गेनिक मैन्योर को यूज करो एज कंपेयर टू फर्टिलाइजर, ठीक है। वो ट्रेडिशनल नॉलेजेस काम आएगी। थोड़ा use of bio compost, compost का मतलब कूड़ा खत्म करना होता है, तो जो चीजें डिग्रेडेबल है, खत्म हो सकती है, एक गहरा गड्ढा खोद के उन सबको एक साथ डाल दो, ठीक है, अपने आप कंपोस्ट हो जाएगी, उसको छोटे छोटे कीड़े मकोड़े खा जाएंगे, ठीक है। और कंट्रोल ऑफ बायोपेस्ट, बायोपेस्ट का मतलब गाइस वही हो गया, पेस्टिसाइड को यूज मत करो, नेचुरल नीम के पेड़ की तरह, जैसे अब बोल रहे हैं जो हम खाद इस्तेमाल करते हैं वो यूरिया है, तो गाइस गवर्नमेंट बोल रही है नीम कोटेड यूरियाज को यूज करो, ठीक है, तो वो इसका एग्जांपल है। फिर लास्ट लिखा है change in unsustainable pattern of consumption and production, यानी जो हम पेट्रोल का मिसयूज कर रहे हैं, ठीक है, फैक्ट्रीज के अंदर जो रॉ मटेरियल्स वेस्ट हो रहे हैं, ऐसा मत करो, उसका प्रॉपर सही इस्तेमाल करो। ऐसा करेंगे तो हमारी डेवलपमेंट सस्टेन रहेगी, स्ट्रेटेजीज हमारी बातें मानी जाएंगी। तो देखो गाइस दो क्वेश्चन बनते हैं, वेज अलग है, स्ट्रेटेजीज अलग है। इसके साथ इस चैप्टर को खत्म करता हूं, मतलब ये चैप्टर हो गया फिनिश। बारी आ गई छोटे मोटे क्वेश्चन एंड आंसर करने की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आफ्टर ऑल नंबर तो उससे ही मिलने हैं।
यार ऑब्वियसली नंबर उससे मिलने हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन आंसर करेंगे, क्वेश्चन आंसर वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। चलो आ जाओ जी, पहला क्वेश्चन कह रहा है गिव टू, अच्छा पेन का कलर चेंज करिए पहले तो, कौन सा करूं कौन सा करूं कौन सा करूं, पिंक करते हैं दोस्तों इस बार। दिख रहा है तुम्हें पिंक? नहीं, इतना खास नहीं दिख रहा, ठीक है। आ, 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 पिंक ही करते हैं, थोड़ा मोटा करके। चलो अब दिखेगा तुम्हें, मैं बताऊं कैसे। देखो गिव टू इंस्टांसेस, इंस्टांसेस का मतलब हो गया एग्जाम्पल, आप एग्जाम्पल मान के चलो। Give two example of A and B. A में क्या लिखा, over use of environmental resources. Over use का मतलब ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, और मिसयूज ऑफ एनवायरमेंटल रिसोर्सेस। अच्छा दोनों अलग चीजें हैं, ओवर यूज अलग है, मिसयूज अलग है, ठीक है। तो उसके दो एग्जाम्पल दो। तो ओवर यूज का एग्जाम्पल आपको दिया, देखो पहला डिफॉरेस्टेशन, आप पेड़ों की अंधाधुंध कटाई कर रहे हो, और Land Degradation, ठीक है, लैंड को मतलब उसकी क्वालिटी खराब, हेल्थ खराब कर रहे हो ऐसा इस्तेमाल करके, ठीक है ना, जितना वो कैपेसिटी है उसकी अब्जॉर्ब करने की, उससे ज्यादा कोई कूड़ा कचरा फेंक रहे हो, ये ओवर यूज हो गया ना, ज्यादा फेंक रहे हो। मिसयूज का मतलब गलत इस्तेमाल, जैसे कि हम जिम्मेदार है Ozone Layer Depletion के लिए और Global Warming के लिए, हमने ही खुद एसी का, रेफ्रिजरेटर का, फायर एक्सटिंग्विशर का मिसयूज किया है। एसी यार नॉर्मल चलना चाहिए, मतलब इतना ज्यादा नहीं कि पूरे दिन चलता रहे। काफी सारी जगह मैंने देखा है, मैंने क्या देखा है, ये ऑब्जर्व ही किया गया बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कि इन चीजों का मिसयूज किया गया है। जैसे हम कार का भी मिसयूज करते कभी कभी, जितनी जरूरत हो उतनी ड्राइविंग करनी चाहिए, जहां जाना हो वहीं के लिए। हम घुमाते रहते हैं घुमाते रहते हैं, काफी सारे लौंडे लफाड़े मैंने देखे हैं, वो घूमते रहते हैं, मिसयूज ही है वो रिसोर्सेज का, है ना। तो गाइस ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी के द्वारा उठाया गया था। अगला question, explain the supply demand reversal of environmental resources. Supply और डिमांड मतलब सप्लाई का मतलब जितनी वो चीजें जनरेट हो रही हैं, रीजनरेट हो रही है, डिमांड का मतलब हम उसको यूज कर रहे हैं। गाइस देखो इसका क्या है, ठीक है, the demand for resources for both production and consumption has gone beyond the rate of regeneration of the resources and increasing the pressure on the absorptive capacity of the environment. साफ बात वही बोली हुई है, जिस रेट से हम उनको एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, मतलब निकाल रहे हैं जमीन से, यूज भी कर रहे हैं निकाल के, उस स्पीड से वो बन नहीं रहे, घुस नहीं रहे जमीन में, है ना। तो उसकी कैरिंग कैपेसिटी, एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी पे प्रेशर बना हुआ है एनवायरमेंट में, ठीक है ना। तो इसकी वजह से सप्लाई डिमांड रिलेशनशिप खराब हो रहा है, ठीक है ना। तो गाइस यहां पर क्या हो रहा है, आ, लिखा है supply demand relationship with demand for resources exceeding the supply led to degradation of the environment. Degradation बोल लो, क्राइसिस बोल लो, क्योंकि यहां पर देखो क्या है, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, ठीक है ना। रिसोर्सेज को निकाल रहे हो, डिमांड ज्यादा, सप्लाई कम है, तो अवेलेबिलिटी तो डिस्टर्ब होगी उस चीज की वजह से। अगला क्वेश्चन धाकड़ क्वेश्चन है, इस बार के सीबीएसई के सैंपल पेपर के अंदर है ये, ठीक है जी। तो इसके लिए थोड़ा पेन का कलर फिर चेंज करेंगे। आ जाओ जी, क्या बोल रहा है, pesticide are chemical compound design to kill pest. बिल्कुल सही है, पेस्टिसाइड मतलब वो दवाइयां होती है जो पेस्ट मतलब कीड़े मकोड़े, टिड्डी दल वगैरह, उनको मारने के लिए फार्मिंग में, क्रॉपिंग में हम डालते हैं, मतलब खेती करते समय। तो many pesticide can also pose health risk to people even exposed in the nominal quantities. कहता है कुछ दवाइयां ऐसी है जब हम उसको खोलते हैं और डालते हैं खेतों के अंदर तो वो हमें ही नुकसान पहुंचा देती है, उसकी स्मेल हमारे अंदर जाती है, ठीक है, हमें ही नुकसान पहुंचा देती है, ठीक है, बिल्कुल सही है बात। तो कह रहा है in the light of above statement suggest any two traditional methods for the replacement of chemical pesticide. तो दो ऐसे तरीके बता दो जिससे इन केमिकल पेस्टिसाइड का हम इस्तेमाल कम कर दे या खत्म कर दे। अभी बताया था आपको ट्रेडिशनल प्रैक्टिस के बारे में। तो गाइस मोटे मोटे तौर पर पूरा पढ़ के नहीं बता रहे, या तो पोज करके वीडियो को अपनी कॉपी में नोट कर लो। पहला बताया मैंने नीम प्रोडक्ट्स यानी नीम ट्रीज और उसके कुछ बनाए हुए बाय प्रोडक्ट्स, जैसे कि मैंने बताया नीम कोटेड यूरिया खाद गवर्नमेंट ने सजेस्ट की है, ये पहला हो गया। और दूसरा एक large variety of birds should be allowed to dwell. Dwell का मतलब होता है वहां पर पनपना, ऐसी पनप ऐसी बहुत सारे पशु पक्षी पनपे जो क्लियर कर सकते हैं लार्ज वैरायटी ऑफ पेस्ट को, ठीक है ना, इंक्लूडिंग कीड़े मकोड़े, कीड़े मकोड़े भी खा जाते हैं लोग, है ना, तो कीड़े मकोड़े खत्म कर देंगे वहां से। तो गाइस इस स्मार्टनेस के साथ ये वीडियो लेक्चर खत्म करने का नंबर आ गया है, लेकिन एक मिनट के अंदर आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक जरूर बताया तो जो आपने करने करने पूरे चैप्टर से। अब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी की डेफिनेशन छोटे नंबर में, मतलब दो नंबर में, ये भी दो नंबर में, दो नंबर में, ये तीन नंबर में भी हो सकता है, ठीक है ना, ये तीन नंबर में भी हो सकता है, और ये पूरे पांच नंबर में भी हो सकता है, तीन नंबर में भी हो सकता है। Sustainable Development में दो चीजें हैं, यानी वेज अलग हैं, ठीक है, और स्ट्रेटेजीज अलग हैं। स्ट्रेटेजीज का मतलब जो हम रियल लाइफ में यूज कर सकते हैं, वेज एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट हो गया, ठीक है ना। ये चीजें आपको करनी है, ठीक है। और ऊपर से ध्यान रखना CPCB, central pollution control board, Montreal protocol, ठीक है ना। हाँ, global warming, ozone layer depletion, pollution आपने पढ़ा है, लेकिन वो फिर पुरानी चीजें हैं, पहले भी पढ़ चुके हो, तो एक्सपेक्ट नहीं करता सीबीएसई आप लोगों से कि आप लोगों को वो मतलब इन डिटेल ज्यादा याद होनी चाहिए, क्योंकि वो ऑलरेडी आपके लिए सिंपल है, या फिर पेपर इजी हो जाएगा उस चीज से, मतलब ये चीजें इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखो बस, ठीक है ना। तो गाइस मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik ये उम्मीद करता हूं कि मैं एक महीने के अंदर बोल रहा हूं, पंद्रह वीडियोस में तुम्हारा पूरा कोर्स खत्म करा रहा हूं, ठीक है। अगर तुम्हें मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है, मतलब लग रहा है कि सर सही कंटेंट दे रहे हैं यार, अब लास्ट में बोल रहा हूं, शुरू में नहीं बोला मैंने, इस चैनल को, हमारे चैनल को लाइक कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है ना, चैनल को तो सब्सक्राइब कर दो, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दो यार अगर अच्छा लग रहा है तो, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स रेगुलर मिलती रहे। और हमने आपको सीयूईटी के बारे में बताया, वो आपकी लाइफ के अंदर बहुत बड़ा बदलाव है गाइस। अगली वीडियो में इंडियन इको खत्म, मौज। अगली वीडियो में इंडियन इको खत्म, जिसमें मैं लास्ट वाला चैप्टर है वैसे कंपेरेटिव डेवलपमेंट एक्सपीरियंस, लेकिन प्यार से मैं उसको यहां से पेन चेंज करके बोलेंगे इंडिया चाइना पाकिस्तान बोलता हूं। ये वाला चैप्टर अगली वीडियो में खत्म, तुम्हारी इंडियन इको खत्म, मौज हो जाएगी, पूरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। पूरा कॉन्फिडेंस मतलब एक बुक खत्म, अब एक रह गई, फिर मैक्रो करेंगे तसल्ली से, मैंने बोला था चार वीडियो के अंदर खत्म करा दूंगा इंडियन इको, तो ये तीन वीडियो हो गई है, अब चौथी वीडियो आ जाएगी। तो बस हमारा साथ ऐसे ही चलता रहेगा गाइस, बहुत अच्छे नंबर आएंगे आपके ट्वेल्थ क्लास में, साथ देते रहना। ओके गाइस, इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, थैंक यू सो मच, नमस्कार।